जाओ बेटा, इसे ठीक से ऊपर सुला दो।
जी। मुन्ना सो गया?
कोशिश कर रहा है, मौसी की गोद को माँ की गोद समझ रहा है। पूजा के जाने के बाद जब हमें उसकी कमी इतनी महसूस हो रही है तो जरा सोचो बेचारे राजेश पे क्या बीत रही होगी।
राजेश की तबीयत ठीक नहीं है प्रोफेसर साहब। वो खुद भले ही कुछ ना कहे, लेकिन इतने दिनों से उसकी हालत तो हम लोग देख ही रहे हैं। अंदर ही अंदर उसे फिक्र खाई जा रही है और उसकी परेशानी की वजह है मुन्ने की परवरिश।
अब डॉक्टर साहब, इसका क्या इलाज?
इलाज है मामा जी, इलाज है। भाई मियां, हमें राजेश का घर फिर से बसाना चाहिए। प्रोफेसर साहब, जिंदगी की खासियत है ये कभी झुकती नहीं। सांसें रुक जाती है मगर जिंदगी रुकती नहीं। मामा जी, एक बच्चे के लिए मां का साया बहुत जरूरी होता है। भाई मियां, बहुत जरूरी होता है। मैं तो कहता हूं मौका देखकर राजेश से यह बात कर लेनी चाहिए। अच्छा बेटा, मुझे डिस्पेंसरी छोड़ दे, राजेश की दवाइयां भी भिजवा दूं। अच्छा प्रोफेसर साहब।
बिल्कुल ठीक कहा डॉक्टर साहब ने, बिल्कुल ठीक कहा। अरे राजेश बेटा, राजेश बेटा, तुझे अपने मुन्ने के भविष्य के लिए परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं। मेरी बात मान, तू फिर से ब्याह कर ले। ओहो, अब तेरी उम्र ही क्या है, अच्छे अच्छे रिश्ते तो आज भी मौजूद हैं। <laughs> दूर क्यों जाते हो, मेरी स्वीटी तो आज भी शादी के लिए तैयार है। राजेश का ब्याह उस समय स्वीटी से हुआ होता तो आज ये दिन देखने को ना मिलता।
भगवंती!
तुम चुप रहो जी। <laughs> राजेश बेटा, मैंने स्वीटी से बात भी कर ली है, बस उसकी एक ही शर्त है, मुन्ने को आया संभालेगी।
क्या मुन्ने राजा को आया संभालेगी?
हाँ।
बड़े भैया, बड़े भैया, हम आपके सामने हाथ जोड़ते हैं, लेकिन बहू जी की इस निशानी को ऐसे औरत के हाथ में मत सौंपिए जिसे मां शब्द का अर्थ भी न मालूम हो।
ए लल्लू, बीच में मत बोल।
लल्लू ठीक कह रहा है भागवंती, तुम्हारी इस पसंद में वो गुण नहीं जो एक मां का फर्ज अदा कर सके। अरे किसी और के बच्चे को सीने से लगाकर रखने के लिए अपनी संस्कृति की पहचान होनी चाहिए, समझी तुम?
देखो जी।
भाभी जी, भाई साहब ठीक कह रहे हैं।
अजय खाक ठीक कह रहे हैं, यूं ही खड़े खड़े मेरी भतीजी को ताने दे रहे हैं। आजकल कौन सी लड़की सौतेली माँ बनना पसंद करेगी? कौन से माँ बाप ऐसे हालात में अपनी बेटी राजेश को देंगे? माफ कीजिए, मैं आपसे पूछती हूँ भाई साहब, आप अपनी निशा की शादी कर देंगे राजेश से?
भागवंती बस करो, अब बहुत हो चुका।
अरे छोड़ो जी, ये प्रोफेसरी मुझ पर मत झाड़ो, ये लेक्चर वेक्चर अपने कॉलेज के लिए रखो। भाई साहब, मैं कहती हूँ कि स्वीटी ने जो शर्त रखी है उसमें हर्जी क्या है? अरे एक बच्चे को लेकर इतना बड़ा बखेड़ा बना रखा है, अरे बच्चों का क्या? राजेश बेटा, बच्चे तो पल जाते हैं।
भगवंती, शायद तुम्हारे इसी स्वभाव की वजह से भागवंती आज तक हम बेऔलाद रहे। I am sorry, sorry.
नहीं काका, मुन्ने के लिए मैं सौतेली मां नहीं लाना चाहता।
हर सौतेली माँ बुरी थोड़ी ही होती है राजेश।
भैया। ना प्रेम, मैं दोबारा शादी नहीं करूंगा।
आप प्रोफेसर, राजेश शादी के लिए मना कर रहा है प्रोफेसर। इसकी बात भी सही है, किसी अनजान लड़की को बिना देखे भले कैसे सौंप दे अपने जिगर का टुकड़ा।
पापा, मुन्ने और मेरे लिए पूजा की यादें काफी हैं,
वो तो हम सबके लिए है राजेश, लेकिन आज नहीं तो कल शादी तो करनी होगी ना। चलो आज हम सब हैं मुन्ने की देखभाल के लिए, उसके दादा, नाना नानी, लेकिन कल हम नहीं रहेंगे बेटा। जिंदगी में सहारे की हर कदम पर जरूरत पड़ती है, और फिर औलाद की सही परवरिश एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है बेटे।
लेकिन मुन्ने के लिए कोई ऐसी मां भी आ सकती है पापा, जो आगे जाकर उसे पराया कर दे।
उसके लिए मां ऐसी आएगी राजेश जो उसकी अपनी हो। कैलाशनाथ, अगर पूजा की जगह निशा इस घर में आ जाए तो? निशा जब से यहां रहकर गई है यहीं की बातें करती है, और मुन्ना तो सुबह शाम उसी की गोद में रहता है। निशा से ब्याह कर लो राजेश। इस हालात में अगर कोई मां की जगह ले सकता है तो वह है उसकी मौसी।
नि सरे गरे सरे गरे सरे, नि सरे गरे सरे गरे ससा, नि सरे गरे सरे गरे सरे, नि सरे गरे सरे गरे ससा।
प्रेम, तुम क्या कहते हो?
मान जाओ भैया,
मुन्ने को मां मिल जाएगी राजेश।
पहले निशा से पूछिए।
मैंने तो यही ठीक समझा और कैलाशनाथ से निशा के रिश्ते की बात कर ली। निशा उस घर में बहू बनकर चली जाए और पूजा के उस घर को फिर से हरा भरा कर दे, इससे ज्यादा खुशी की बात हमारे लिए और क्या हो सकती है। बस एक बार निशा से पूछ लूं और अगर उसने हाँ कर दी तो उसकी शादी भी बहुत धूमधाम से करेंगे। पूजा के ना रहने से हमारी तरफ से उसकी विदाई में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। अरे निशा,
निशा, तेरी क्या मर्जी है बेटी?
जैसा आप ठीक समझो।
मैं अभी कैलाशनाथ को फोन करता हूं। हेलो कैलाशनाथ, निशा ने हाँ कर दी है। हाँ हाँ, मैं आज ही पंडित जी को बुलाकर जल्द से जल्द शादी का मुहूर्त निकलवाता हूँ। हाँ हाँ हाँ, सही बात है। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। अरे कैलाशनाथ, आओ आओ बेटा, आओ आओ।
तैयारियां शुरू हो गई?
हाँ हाँ, कार्ड तो छप गए।
भाई हम राम टेकड़ी दर्शन के लिए गए थे, सोचा मुन्ने से मिलते चले।
अच्छा,
कहाँ है मुन्ना?
ऊपर है निशा के कमरे में। जा बेटा, मुन्ना को लेके आ।
अभी लाई।
निशा कैसी है?
ठीक है, हाथों में मेहंदी लगा रही है।
जी जी, आंटी ने मुन्ने को नीचे बुलाया है, ले जाएं?
हाँ, संभाल के।
Don't worry. देखिए हमारे हाथ में क्या है, इनकी शादी का कार्ड। <laughs> जरा पढ़ के तो सुनाइए। ईश्वर की असीम कृपा से हमारी सुपुत्री आयुष्मती निशा का शुभ विवाह चिरंजीव राजेश के साथ तय हुआ है। आप सब सपरिवार पधार कर।
क्या पढ़ रही है? ठीक से पढ़।
ठीक से तो पढ़ रही हूँ। ईश्वर की असीम कृपा से हमारी सुपुत्री आयुष्मती निशा का शुभ विवाह चिरंजीव राजेश के साथ तय हुआ है। आप सब सपरिवार पधार कर वर वधू को आशीर्वाद दे।
एक मिनट, एक मिनट, ला मुझे दे।
क्या हुआ?
काका जी, वो।
निशा, निशा, तूने राजेश के साथ शादी के लिए हाँ कहकर हम पर बड़ा ही उपकार किया है बेटी। तूने दो जिंदगियों को नया जीवन दिया, <laughs> नया जीवन दिया। देख।
निशा, क्या हुआ बेटी?
निशा, अभी भी तो ठीक थी।
निशा, निशा होश में?
मोना जी, किसी डॉक्टर को तो बुलाइए।
निशा।
बेटे।